Greetings everyone so recently एक हॉस्पिटल ने एक इंसान जो कि दिलीप नाम है, उसको जो है डेड घोषित करा, जिसकी वजह से उसकी जो वाइफ है, उसने सुसाइड कमिट कर लिया। दिलीप एक इंसान है जो कि एसी रिपेयर करता है। चार लोग जो है एसी रिपेयर करने के लिए जाते हैं, लेकिन उसके बाद यह पता चलता है कि एसी वहाँ पर ब्लास्ट हो जाता है। एसी वहाँ पर ब्लास्ट हो जाता है तो चारों के चारों जो हैं, जो घायल हो जाते हैं, लोग इंजर्ड हो जाते हैं एंड then उनको जो है हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। कुछ लोग जो हैं ज़्यादा इंजर्ड होते हैं, कुछ लोग कम इंजर्ड होते हैं, लेकिन वहाँ पर जब हॉस्पिटल को ट्रीटमेंट के लिए वो लोग पहुँचाए गए तो वहाँ पर हॉस्पिटल ने मिस्टेकनली एक पर्सन जो कि मर गया था, उसको गलती से दिलीप दिलीप एक लड़का है जो एसी रिपेयर कर रहा था, वो समझकर उसकी फैमिली को ये बताया कि ये जो आपका फैमिली मेंबर है ये एक्सपायर हो चुका है। लेकिन लेटर ऑन जब उसकी वाइफ सुसाइड कर लेती है दिलीप की, लेटर ऑन हमें ये पता चलता है कि जो दिलीप है वो ज़िंदा है, लेकिन कोई और इंसान उसकी जगह जो है मरा था। तो इस मिस्टेक पर आप हॉस्पिटल को गलत ठहराए ठहराओगे या फिर नहीं? देखो यहाँ पर हॉस्पिटल का कहना ये है, हॉस्पिटल तो ये कह रहा है कि आ, हमें जो है कॉप्स पुलिस पुलिस ऑफिसर्स जो हैं वो लेके आए थे सारे आ, लोगों को ट्रीटमेंट के लिए और उन्होंने ही जो है इन मेंबर्स को जो है उनकी फैमिली को सौंपाया गया। अब जो एक्चुअल में इंसान मरा है उसके लास्ट राइट्स किसी और ने करे हैं। अब उसकी फैमिली कह रही है कि हमें तो जो है हमारा जो फैमिली मेम्बर है वो लास्ट राइट परफॉर्म करने को भी नहीं मिला और क्या बोलते हैं ऐसे ऐसे इस मिस्टेक के कारण। Now what do you think this whether this would come under negligence or not? Here hospital is denying कि यहाँ पर हमारी मिस्टेक बिल्कुल भी इसलिए नहीं है बिकॉज़ पुलिस ऑफिसर्स ने जो है बॉडी जो है उनको सौंपी है, किसको, फैमिली को सौंपी है।